ओम शांति। 9/4/2024 के साकार अनमोल धारणा युक्त मधुर महावाक्य। मीठे बच्चे, अब तुम्हारी सब तरफ से रगें टूट जानी चाहिए, क्योंकि घर चलना है। कोई ऐसा विकर्म ना हो जो ब्राह्मण कुल का नाम बदनाम हो। क्वेश्चन, बाप किन बच्चों को देख देख बहुत हर्षित होते हैं? कौन से बच्चे बाप को बाप की आंखों में समाये हुए हैं? कौन से बच्चे बाबा की आंखों में समाये हुए हैं? आंसर, जो बच्चे बहुतों को सुखदाई बनाते सर्विसेबल हैं, उन्हें देख देख बाबा भी हर्षित होते हैं। जिन बच्चों की बुद्धि में रहता है एक बाबा से ही बोलूं, बाबा से ही बात करूं, बाबा से खाऊं, बाबा से रूह को रिझाऊं आदि आदि, ऐसे बच्चे बाप की आंखों में समाये रहते हैं। बाबा कहते मेरी सर्विस करने वाले बच्चे मुझे अति प्रिय हैं। ऐसे बच्चों को मैं भी याद करता हूँ। ओम शांति। मीठे मीठे रूहानी बच्चों, यह तो तुम जानते हो कि हम बाप के सामने भी बैठे हैं, वो बाप फिर टीचर के रूप में पढ़ाने वाला भी है। वही बाप पतित पावन सदगति दाता भी है, साथ ले जाने वाला भी है और रास्ता भी बहुत सहज बताते हैं। पतित से पावन बनाने के लिए कोई मेहनत नहीं देते। कहाँ भी जाओ, घूमते फिरते विलायत में जाते, सिर्फ अपने को आत्मा समझो, सो तो समझते हैं, परंतु फिर भी कहते हैं अपने को आत्मनिश्चय करो। देह अभिमान को छोड़कर आत्म अभिमानी बनो। हम आत्मा हैं, शरीर लेते हैं पार्ट बजाने के लिए। एक शरीर से पार्ट बजाए फिर दूसरा लेते हैं। किसका पार्ट 100 वर्ष का है, किसका 80 का, किसका 2 वर्ष का, किसका 6 मास का। कोई तो जन्मते ही खत्म हो जाते हैं, कोई जन्म लेने से पहले गर्भ में ही खत्म हो जाते हैं। अब यहाँ के पुनर्जन्म और सत्युग के पुनर्जन्म में रात दिन का फर्क है। यहाँ गर्भ से जन्म लेते हैं तो इसको गर्भ जेल कहा जाता है। सतयुग में गर्भ जेल नहीं होता, वहाँ विकर्म होते ही नहीं, रावण राज्य ही नहीं। बाप सब बातें समझाते हैं, बेहद का बाप बैठी शरीर द्वारा समझाते हैं। इस शरीर की आत्मा ही सुनती है। सुनाने वाला ज्ञान का सागर बाप है, जिसको अपना शरीर नहीं है। वह सदैव शिव ही कहलाते हैं।
जैसे वह पुनर्जन्म रहित है, वैसे नाम रूप लेने से भी रहित है। उनको कहा जाता है सदा शिव। सदैव के लिए शिव ही है, जिस्म का कोई नाम नहीं पड़ता। इसमें प्रवेश करते हैं तो इनके जिस्म का नाम है, उन पर नहीं आता। तुम्हारा यह बेहद का संन्यास है। वह हद के संन्यासी होते हैं, उनके भी नाम फिरते हैं। तुम्हारे नाम भी बाबा ने कितने अच्छे अच्छे रखे। ड्रामा अनुसार जिनको नाम दिए वह गायब भी हो गए। बाप ने समझा हमारे बने हैं तो ज़रूर कायम रहेंगे, फारकती नहीं देंगे, परंतु दे दिया। तो फिर नाम रखने से फ़ायदा क्या? संन्यासी भी फिर घर लौट आते हैं तो फिर पुराना नाम ही चलता है। घर में लौटते तो है ना। ऐसे नहीं कि संन्यास करते हैं तो उन्हों को मित्र संबंधी आदि याद नहीं रहते। कोई को तो सब मित्र संबंधी आदि याद आते रहते हैं, मोह में फंस मरते हैं, रग जुटी रहती है। कोई का तो झट कनेक्शन टूट पड़ता है। तोड़ना तो है ही ना। बाप ने समझाया है, अभी वापिस जाना है। बाप खुद बैठ बतलाते हैं। सुबह को भी बाबा बता रहे थे ना, देख देख मन में सुख होवत आदि आदि। क्यों? आंखों में बच्चे समाते हुए हैं, समाये हुए हैं, आत्मा नूर ही है। तो बाप भी बच्चों को देख देख खुश होते हैं। कोई तो बहुत अच्छे बच्चे होते हैं, सेंटर संभालते हैं। कोई ब्राह्मण फिर विकार में चले जाते हैं तो वह ना फरमान बरदार हो जाते हैं। तो यह बाप भी सर्विसेबल बच्चों को देख देख हर्षित होते हैं। बेहद का बाप कहते हैं ये तो कुल कलंकित निकला, ब्राह्मण कुल का नाम बदनाम करते हैं। तो बच्चों को समझाते रहते हैं किसी के भी नाम रूप में नहीं फंसना, उनको भी सेमी कुल कलंकित कहेंगे। सेमी से फिर फाइनल भी हो जाते हैं। खुद लिखते हैं बाबा हम फिर गया, अर्थात गिर गया, हमने काला मुंह कर दिया, माया ने धोखा दे दिया। माया के तूफान बहुत आते हैं। बाप कहते हैं काम कटारी चलाई, तो यह भी एक दो को दुख दिया, इसलिए प्रतिज्ञा कराते हैं। ब्लड निकालकर भी उनसे बड़ा पत्र लिखते हैं, आज वह है नहीं। बाप कहते हैं, ओहो माया, तुम बड़ी ज़बरदस्त हो। ऐसे ऐसे बच्चों को ब्लड से भी लिख कर के देते हैं, तुम उनको भी खा लेती हो। ऐसे ऐसे बच्चे जो ब्लड से लिख कर के देते तो माया उनको भी खा जाती। जैसे बाप समर्थ हैं, माया भी समर्थ है। आधा कल्प बाप की समर्थी का वर्षा मिलता है, आधा कल्प फिर माया वह समर्थी गंवा देती है। यह है भारत की बात। देवी देवता धर्म वाले ही सॉल्वेंट से इनसॉल्वेंट बनते हैं। अभी तुम लक्ष्मी नारायण के मंदिर में जाएंगे, तुम तो वंडर खाएंगे। इस घराने के तो हम थे, अभी हम पढ़ रहे हैं, इनकी आत्मा भी बाबा से पढ़ रही है। आगे तो जहाँ तहाँ तुम माथा टेकते थे, अभी ज्ञान है। हर एक के सारे चौरासी जन्मों की बायोग्राफी को तुम जानते हो। हर एक का अपना अपना पार्ट है जो बजाते रहते हैं। बाप कहते हैं बच्चे सदैव हर्षित रहो। यहाँ के हर्षित पने के संस्कार फिर साथ में जाएंगे। तुम जानते हो हम क्या बनते हैं। बेहद का बाप हमको यह वर्षा दे रहे हैं और कोई भी दे न सके। एक भी मनुष्य नहीं जिसको पता हो कि ये लक्ष्मी नारायण कहाँ गए। समझते हैं जहाँ से आए वहाँ चले गए। अब बाप कहते हैं बुद्धि से जज करो। भक्ति मार्ग में भी तुम वेद शास्त्र पढ़ते हो, अभी मैं तुमको ज्ञान सुनाता हूँ, तुम जज करो। भक्ति राइट है, हम राइट हैं। बाप राम है राइटियस, रावण है अनराइटियस। हर बात में असत्य बोलते हैं। ये ज्ञान की बातों के लिए कहा जाता है। तुम समझते हो पहले हम सब असत्य बोलते थे, दान पुण्य आदि करते भी सीढ़ी नीचे उतरते हैं। तुम देते हो आत्माओं को, जो पाप आत्मा पाप आत्मा को देते तो फिर पुण्य आत्मा कैसे बनेंगे? वहाँ आत्माओं की लेन देन होती ही नहीं। यहाँ तो लाखों रुपयों का कर्ज लेते रहते हैं। इस रावण राज्य में कदम कदम पर मनुष्यों को दुख है। अभी तुम संगम पर हो, तुम्हारे तो कदम कदम में पदम है। देवताएं पदम पति कैसे बने ये किसी को भी पता नहीं।
स्वर्ग तो जरूर था, निशानियां हैं, बाकी उन्हें यह नहीं पता है कि कौन कौन से कर्म किए अगले जन्म में जो राज्य मिला, वह तो है ही नई सृष्टि। तो फालतू ख्यालात होते ही नहीं, उसको कहा जाता है सुख धाम। पाँच हजार वर्ष की बात है, तुम पढ़ते हो सुख के लिए, पावन बनने के लिए। अथा युक्तियाँ निकलती हैं, बाप कितना अच्छी रीति समझाते हैं। शांति धाम आत्माओं के रहने का स्थान है, उसे स्वीट होम कहा जाता है। जैसे विलायत से आते हैं तो समझेंगे अभी हम अपने स्वीट होम में जाते हैं। तुम्हारा स्वीट होम है शांति धाम। बाप भी शांति धाम का शांति का सागर है ना, जिसका पार्टी पिछाड़ी में होगा तो कितना समय शांति में रहते होंगे। बाबा का बहुत थोड़ा पार्ट कहेंगे। इस ड्रामा में तुम्हारा हीरो हीरोइन का पार्ट है। तुम विश्व के मालिक बनते हो, ये नशा कभी और कोई को हो न सके सिवाय ब्राह्मणों के। ये नशा और किसी को नहीं हो सकता। और कोई की तकदीर में स्वर्ग के सुख है ही नहीं। यह तो तुम बच्चों को ही मिलते हैं। जिन बच्चों को बाप देखते हैं, कहते हैं बाबा तुम्ही से बोलूं, तुम्ही से बात करूं, आदि आदि। बाप भी कहते हैं मैं तुम बच्चों को देख देख बड़ा हर्षित होता हूँ। हम पाँच हजार वर्ष के बाद आए हैं। बच्चों को दुख धाम से सुख धाम में ले जाते हैं, क्योंकि काम चिता पर चढ़ते चढ़ते जलकर भस्म हो पड़े हैं। अब उनको जाकर के कब्र से निकालना है। आत्मा ही तो सब हाजिर है ना, उनको पावन बनाना है। तो बाप कहते हैं बच्चे बुद्धि से एक सतगुरु को याद करो और सबको भूल जाओ। एक से ही ताल्लुक़ रखना है। तुम्हारा कहना भी था आप आएंगे तो आपके सिवाय और कोई को याद नहीं करेंगे, आपकी ही मत पर चलेंगे, श्रेष्ठ बनेंगे। गाते भी हैं ऊंचे ते ऊंच भगवान, उनकी मत भी ऊंचे ते ऊंची है। तो बाप खुद कहते हैं ये ज्ञान जो अब तुमको देता हूँ वह फिर प्राय लोप हो जाएगा। भक्ति मार्ग के शास्त्र तो परंपरा से चले आते हैं। कहते हैं रावण भी चला आता है। तुम पूछो रावण को कब से जलाते हो, क्यों जलाते हो, तो कुछ भी पता नहीं। अर्थ न समझने के कारण कितना शादमाना करते हैं। बहुत विजिटर्स आदि को बुलाते हैं, जैसे सेरेमनी करते हैं रावण को जलाने की। तुम समझ नहीं सकते रावण को कब से बनाते आते हैं।
दिन प्रतिदिन बड़ा बनाते जाते हैं। कहते हैं यह परंपरा से चला आता है, परंतु ऐसे तो हो नहीं सकता। आखिर रावण को कब तक जलाते रहेंगे? तुम तो जानते हो बाकी थोड़ा समय है, फिर तो इनका राज्य ही नहीं होगा। तो बाप कहते हैं ये रावण सबसे बड़ा दुश्मन है, इन पर विजय पानी है। मनुष्यों की बुद्धि में बहुत सी बातें हैं, तुम जानते हो। इस ड्रामा में सेकंड बाई सेकंड जो कुछ चलता है वह सब नोंद है। तुम तिथि तारीख सारा हिसाब निकाल सकते हो, कितना घाटा, कितने वर्ष, कितने मास हमारा पाठ चलता है, वह सारा ज्ञान बुद्धि में होना चाहिए। बाबा हमको ये समझाते हैं, बाप कहते हैं मैं पतित पावन हूँ, तुम मुझे बुलाते हो, आकर के पावन बनाओ। पावन दुनिया होती है शांति धाम सुख धाम में, अभी तो सब पतित हैं। हमेशा बाबा बाबा करते रहो, ये भूलना नहीं है। तो सदैव शिव बाबा ही याद आएगा, ये हमारा बाबा है। पहले पहले है ये बेहद का बाबा। बाबा कहने से ही खुशी के वर्षे की खुशी भी होगी। सिर्फ भगवान व ईश्वर कहने से कभी ऐसा विचार नहीं आएगा। सबको बोलो, बेहद का बाप समझाते हैं ब्रह्मा द्वारा, वह उनका रथ है। उनके द्वारा कहते हैं मैं तुम बच्चों को यह बनाता हूँ। इस बैज में सारा ज्ञान भरा हुआ है। पिछाड़ी में तुमको यही याद रहेगा। शांति धाम, सुख धाम, दुख धाम को तो भूलते जाते हैं, फिर अशांति धाम, सुख धाम और दुख धाम को भूलते जाते हैं, ये भी जानते हैं। फिर नंबरवार सब अपने अपने टाइम पर आएंगे। इस्लामी, बौद्धि, क्रिश्चियन आदि कितने ढेर हैं, अनेक भाषाएं हैं। पहले था एक धर्म, फिर उनसे कितने निकले हैं, कितनी लड़ाइयाँ आदि लगी हैं। लड़ते तो सब हैं क्योंकि निधन के बन जाते हैं। अभी बाप कहते हैं मैं तुमको राज्य देता हूँ, वह कभी कोई तुमसे छीन न सके। बाप स्वर्ग का वर्षा देते हैं जो कोई छीन न सके। इसमें अखंड अटल अडोल रहना है। माया के तूफान तो जरूर आएंगे, पहले जो आया होगा वह सब अनुभव करेगा ना। बीमारियां आदि सब हमेशा के लिए फिर खत्म होनी है। इसलिए कर्मों का हिसाब किताब, बीमारियां आदि ज़्यादा आए, इसमें डरना नहीं। ये सब पिछाड़ी की हैं, फिर होंगी नहीं। अभी सब उथल खाएंगी। बूढ़ों को भी माया जवान बना देती है। मनुष्य वानप्रस्थ लेते हैं तो वहाँ फीमेल्स नहीं होती। सन्यासी भी जंगल में चले जाते हैं।
वहाँ भी फीमेल्स नहीं होती, कोई की तरफ देखते ही नहीं, भिक्षा ली चले गए। आगे तो बिल्कुल स्त्री की तरफ देखते भी नहीं थे, समझते थे जरूर बुद्धि जाएगी। बहन भाई के संबंध में भी बुद्धि जाती है, इसलिए बाबा कहते हैं भाई भाई देखो, शरीर का नाम भी नहीं, ये बड़ी ऊंची मंजिल है, एकदम चोटी पर जाना है। ये राजधानी स्थापन होती है, इसमें बड़ी मेहनत है। कहते हैं हम तो लक्ष्मी नारायण बनेंगे, बाप कहते हैं बनो, श्रीमत पर चलो। माया के तूफान तो आएंगे, कर्म इंद्रियों से कुछ भी नहीं करना। देवाला आदि तो ऐसे ही मारते रहते हैं, ऐसे नहीं ज्ञान में आए तब देवाला मारा, वो तो चला आता है। बाप तो कहते हैं मैं आया हूँ तुमको पति से पावन बनाने। कब बहुत अच्छी सर्विस करते, औरों को समझावंती, फिर देवा देवाला मारंती। माया बड़ी ज़बरदस्त है, अच्छे अच्छे बच्चे गिर पड़ते हैं। तो बाप बैठ समझाते हैं, मेरी सर्विस करने वाले बच्चे ही मुझे प्रिय लगते हैं, बहुतों को सुखदाई बनाते हैं। ऐसे बच्चों को याद करता रहता हूँ। अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग डायमंड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी मात पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग डायमंड मॉर्निंग, ओम नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार है, किसी के भी नाम रूप में फंसकर कुल कलंकित नहीं बनना है। माया के धोखे में आकर एक दो को दुख नहीं देना है। बाप से समर्थी का वर्षा ले लेना है। सेकंड पॉइंट, सदा हर्षित रहने के संस्कार यहाँ से ही भरने हैं। अब पाप आत्माओं से कोई भी लेन देन नहीं करनी है। बीमारियों आदि से डरना नहीं है। सब हिसाब किताब अभी ही चुकतू करने हैं। वरदान, विल पावर द्वारा सेकंड में स्वार्थ को फुल, व्यर्थ को फुल स्टॉप लगाने वाले, विल पावर द्वारा सेकंड में व्यर्थ को फुल स्टॉप लगाने वाले अशरीरी भव। स्पष्टीकरण, सेकंड में अशरीरी बनने का फाउंडेशन यह बेहद की वैराग वृत्ति है।
ये वैराग्य वृत्ति ऐसी योग्य धारणी है, उसमें जो भी डालो उसका फल फौरन निकलता है। तो अब ऐसी विल पावर हो जो संकल्प किया व्यर्थ समाप्त, तो सेकंड में समाप्त हो जाए। जब चाहो जहाँ चाहो जिस स्थिति में चाहो सेकंड में सेट कर लो, सेवा खींचे नहीं, सेकंड में फुल स्टॉप लग जाए तो सहज ही अशरीरी बन जाएंगे। स्लोगन, बाप समान बनना है तो बिगड़ी को बनाने वाले बनो। बाप समान बनना है तो बिगड़ी को बनाने वाले बनो। अव्यक्त इशारा, ये देह रूपी वस्त्र किसी भी संस्कार से लटका हुआ ना हो। जब भी पुराने संस्कारों से न्यारे हो जाएंगे तो फिर अवस्था भी न्यारी हो जाएगी। इसलिए सभी बातों में इजी रहो। जब खुद सभी में इजी रहेंगे तो सभी कार्य में इजी होंगे और पुरुषार्थ भी इजी होगा। ओम शांति।